अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel cook with Shaheen Sultana. तो गाइस आज मैं जैद खान की फरमाइश पूरी कर रही हूँ, जो जिसने मुझे मलीदे की रेसिपी मांगी थी, मैं आज वो आप सबके साथ ये शेयर कर रही हूँ। ये हैदराबाद में ज़्यादा से ज़्यादा बनता है शादियों के ओकेशंस पे, यानी हल्दी के रस्म पर। हम यहाँ पर मंजे कहते हैं, मंजे के रस्म का मैंने ये डिश यानी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, जिसे हमने हल्दी के रस्म के दिन ये मेहमानों में बांटा जाता है और इसी से हम दूल्हा या दुल्हन का मुँह भी मीठा इसी से करते हैं, गोद भरते हैं। तो चलिए इसकी रेसिपी हम जान लेते हैं आज मलीदे की। हमने गुलगुलों की रेसिपी आपको पहले ही डाल चुके हैं। तो सबसे पहले मैं देखिए 200 ग्राम मैदा आटा ले रही हूँ। गेहूँ का आटा हमें लेना है 200 ग्राम। ये बहुत Healthy भी होता है, आप खाली समय में भी खा सकते हैं। इसमें थोड़ा सा नमक जाएगा, एक चुटकी, क्योंकि थोड़ा नमक डालने से टेस्ट अच्छा बढ़ जाता है और इसमें और कोई चीज़ नहीं जाएगी। इसे अच्छे से हम, जैसे कि रोटी का आटा होता है, उससे थोड़ा सा मुलायम हमें इसे गूंध लेना है अच्छे से, यानी थोड़ा सा लूज़ रखना है हमें आटे लूज़ गूंदना है। अच्छे से गूंध लीजिए इसे। इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं लगी, झटपट बनने वाली रेसिपी है। ये ज़्यादा से ज़्यादा हमारे पास हैदराबाद में, चाहे कोई फातिहा में या हो कोई नियाज़ होती है, तभी भी ये बनाया जाता है मलीदा। तो देखिए ये गूंद कर तैयार हो चुका है। इसे हम ढककर एक दस मिनट तक छोड़ देते हैं। तो दस मिनट हो चुके हैं, देखिए ये और अच्छा सा सॉफ्ट हो चुका है। अब इसमें हम तीन भाग कर लेते हैं, यानी तीन लोइयाँ बनाएँगे 200 ग्राम आटे में। देखिए, क्योंकि इसकी रोटी मोटी होती है, अगर हम पतली रोटी बनाएँगे तो ये कभी भी मलीदा नहीं बनेगा। और एकदम मुलायम मलीदा बना, मैं बनाना सिखा रही हूँ आप सबको। तो इस इस तरह से हम डस्टिंग करेंगे और काउंटर पे इसे बेल देंगे। तो इसकी जो रोटी होती है वो मोटी होती है, यानी पराठे से थोड़ा सा मोटी, तभी ये सॉफ्ट बनकर रेडी होता है। तो देखिए एक सा बेलिए आप, ताकि कहीं से भी कच्चापन ना रहे। बस इतना मोटा सा हमें इसे बेलना है। देखिए इसकी थिकनेस इतनी होनी चाहिए, यानी पराठे से मोटी, थोड़ी सी मोटी। चलिए हम तवा गरम कर लिए हैं। अब इसमें फिर और दूसरा भी मैं इस, इस तरह से बेल रही हूँ। डस्टिंग कर लीजिए अच्छे से आटे से। तो गेहूँ के आटे से ही बनाया जाता है, क्योंकि कोई पेशेंट्स भी अगर है उसमें तो वो खा सकें अच्छे से।
तो देखिए इस तरह से आपको बेलना है। ज़्यादा मत बेलिए, ज़्यादा प्रेस मत कीजिए, हल्के से बेलना है ताकि ये रोटी जो है सॉफ्ट रहे एकदम से। तो जब तक हम ये बेल चुके हैं, हम देखिए बस इतना सा और हम तवे की रोटी चेक कर लेते हैं। तो देखिए मैं रोटी को पलटा दी हूँ, अब इसमें मैं ऑयल लगा रही हूँ। चलिए अब इसे हम अच्छे से सेक लेंगे। दो तरफ से हम इसे बस कच्चा पक्का इसे सेकना है, ज़्यादा मत सेकिए क्योंकि ये कड़क नहीं होना है। हल्का सा मैंने प्रेस कर रही हूँ, देखिए इस तरह से कड़क नहीं होना है, एकदम सॉफ्ट बनना है पराठा। ये रोटी जो है मोटी होती है और एकदम सॉफ्ट, कच्ची पक्की इसे करना है। ज़्यादा आप इसे देखिए जब का जब ही इसे हमें ब्रेक कर देना है, यानी तोड़ देना है इसे। थोड़ा सा गर्म है, देखकर केयरफुली करिए। तो देखिए हम दूसरी रोटी भी इस तरह से बना लेंगे और इसमें भी ऑयल कर लेंगे। आप चाहे तो घी भी ले सकते हैं ऑयल की जगह, मेल्ट किया हुआ घी भी आप डाल सकते हैं, उससे और जायका बदल जाएगा और अच्छा सॉफ्टनेस भी आएगा घी से, अगर आप असली घी इसमें इस्तेमाल करेंगे यानी देसी घी। तो चलिए इसे भी हम तोड़ लेते हैं इस तरह से। देखिए गरम गरम पर ही इसे तोड़ना है आपको, अच्छे से तोड़ लीजिए इस तरह से। मेरे हाथों को थोड़ा सा ये जल थोड़ा सा लग रहा है गरम। तो चलिए तीसरी रोटी भी हमारी हो चुकी है। देखिए कितना फास्ट हो रहा है काम। तो चलिए इसे भी हम थोड़ा सा घी लगा देते हैं, मेल्ट किया हुआ घी, ऑयल या घी आप जो भी है लगाना लगा लीजिए। और इसके बाद में आपको फिर इसमें दोबारा घी डालने का है, वो कब डालना है वो भी बताऊंगी। तो चलिए देखिए एकदम सॉफ्ट बनकर ये रेडी हो चुके हैं। अब स्टोव ऑफ कर दी हूँ मैं, और जो तवा थोड़ा सा गर्म है उसमें हम चलिए इसे भी तोड़ लेंगे। जो तवा गर्म था उसी में मैंने थोड़ा सेक लिया है। देखिए एकदम इस, इस तरह से सॉफ्ट होना है, कड़क नहीं होना है, एकदम सॉफ्ट बनकर तैयार हो गए हैं ये रोटियां। तो चलिए हम इसे अच्छे से चूरा कर लेते हैं और इसे गर्मा गर्म पर ही आपको तोड़ना है, वरना ये कड़क हो जाएगा तो ये सॉफ्ट मलीदा नहीं बनकर रेडी होगा, आपको अच्छा नहीं लगेगा खाने में। एकदम सॉफ्ट मलीदा बनाना है तो इसको गर्मा गर्म में ही हमें इसे पूरा चूरा कर लेना है रोटियों का, इस तरह से तोड़ लेना है।
आप चाहे तो इसे डायरेक्ट मिक्सी में भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं आपको दो तरीका बता रही हूँ। एक हाथ से तोड़ना है, थोड़ा सा मल लेना है अगर आपके पास टाइम है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे, मैं आगे बताऊँगी किस तरह से इसे आप बारीक कर सकते हैं। देखिए, थोड़ा सा गर्म है और गरम गरम पर ही इसे करना है। तो जो मेल्ट किया हुआ घी है उसके वजह से ये एकदम से सॉफ्ट बनकर रेडी हो चुकी हैं रोटियाँ। तो देखिए इस तरह से ये मलीदा बन रहा है हमारा। इसी तरह से हमें इसे बारीक बारीक पूरा तोड़ कर इसका पूरा चूरा बना लेना है पूरा अच्छी तरीके से, एकदम पाउडर की तरह बना लेना है इसे। इतना टेस्टी होता है ये खाने में और बहुत अच्छा लगता है जब इसका जो हम हल्दी की रस्म में इसे रखते हैं मंजों में, तो ये बहुत अच्छा लगता है खुशनुमा, और इतनी खुशी होती है जब हम कोई पुरानी चीज़ें खाते हैं, बहुत अच्छा लगता है जब सारे लोग इकट्ठा होते हैं मेहमान, और उसके साथ में हम ये सर्व किया जाता है। खाने के बाद जब फूल पिनाते हैं लड़की को तो या लड़के को, जब हम हल्दी का रस्म शुरू करते हैं तो तब ये सर्व किया जाता है मेहमानों में सारे। इसी से हम दूल्हा दुल्हन की को भी यही खिलाते हैं हल्दी लगाने से पहले। तो देखिए इस तरह से हमें मल लेना है हाथों से। अगर आप हाथों से नहीं मल सक रहे हैं तो आप इसे ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड भी कर सकते हैं, और वो भी मैं अभी बताऊंगी किस तरह से करना है। देखिए इस तरह से करना है। तो तकरीबन ये बारीक हो चुका है और हमें इसे और थोड़ा सा बारीक करना है। तो देखिए इस तरह से मैंने बारीक कर लिया है और जो भी जितना भी इसके ऊपर मोटा जो आ रहे हैं रोटी के पीसेस, जो जितना भी इसमें मोटापा है ये सब निकाल देंगे हम। यानी जो रोटियों के जो पीसेस है दिखाई दे रहे हैं आपको, ये सारे मैं निकाल कर ग्राइंडर में डाल रही हूँ। थोड़ा सा ठंडा हो चुका है लेकिन एकदम सॉफ्ट है ये, अभी भी सॉफ्ट रहना है आपको, गरम ये मुलायम रहना है एकदम से। तो ये सारा जो है हम इस तरह से कर कर देखिए ये सारे ऊपर का जो आ रहा है वो सारे निकाल लेंगे इस तरह से। ये देखिए इस तरह से मुलायम है, कितना मुलायम है देखिए, इस तरह से मुलायम रहना है। तो चलिए अब हम इसे ग्राइंडर में इस तरह से अगर आप कर सकते हैं तो ठीक है, या नहीं तो मैं आपको बताती हूँ।
देखिए, थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, टाइम लगेगा, लेकिन बहुत टेस्ट होता है इस तरह से करने से। अब आजकल किसी के पास टाइम उतना नहीं है तो मैं आपको और एक ट्रिक और ये ट्रिप दे रही हूँ। तो देखिए आप इस तरह से इसमें ग्राइंडर में डालकर इसे आप बस चला लें, दो से तीन बार चला लें, ये बराबर हो जाएगा। तो देखिए, ये हो चुका है इस तरह से। तो देखिए, मेहनत कम लग रही है। तो ये आज की टिप है आप सबके लिए। हार्ड वर्क को आप इजी इस तरह से बनाइए, short and best in my style. तो चलिए अब हम इसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स और डाल देते हैं, जैसे कि चीनी। तो चीनी मुझे लगभग इसमें 50 ग्राम लगी है 203 रोटियों में 50 ग्राम डाली हूँ मैं। ये बहुत अच्छा लगता है इसमें, और ये अभी भी थोड़ा सा गर्म है, क्योंकि हमने गर्मा गर्म ही इसे करना है सब, वरना ये सूखे, सूख जाएगा तो अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। इसी में ही हमें इंग्रेडिएंट्स मिला लेना है। तो ये है देखिए ड्राई फ्रूट, काजू और बादाम मैंने बारीक कट कर लिया है, और ये इलायची का पाउडर है। देखिए दो इलायची का पाउडर है। चलिए हम छिलके बाजू साइड में रख देते हैं, और इसका जो बीजे हैं हमने कूट लिया है, ये इसमें मिक्स कर लेते हैं। और एक इंग्रेडिएंट्स इसमें जाएगा, वो है घी। चाहे तो आप मेल्ट करके डालिए। अब थोड़ा सा ये गर्म है तो मैं इसमें ऐसा ही घी डाल रही हूँ। अगर ठंडा हो गया तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप थोड़ा सा मेल्ट करके इसमें दो टेबल स्पून डाल सकते हैं। इससे क्या होगा, बेहद अच्छी खुशबू आएँगे और इतना टेस्टी हो जाएगा। ये बहुत अच्छा लगता है खाने में, आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिए। और मेरी रेसिपी जिस किसे भी गाइस पसंद आ रही है तो प्लीज़ गुड कमेंट्स कीजिए, लाइक कीजिए, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को जो सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ वो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलें। तो मैंने अपने व्यूवर्स के लिए जो कमेंट्स आया था मैं उनके लिए बना रही हूँ, जैद खान। तो आपके लिए ये रेसिपी है, आप देख सकते हैं। और गुलगुलों की रेसिपी आपको पहले ही मैं डाल चुकी हूँ, आप वो भी देख लीजिए। देखिए मैं ये गरम माँ गर्म है, इसकी वजह से मैंने घी इस तरह से डाल दिया है, असली देसी घी है। अगर आप ठंडा हुआ है तो आप घर बनाने की बात नहीं है, फिर से कह रही हूँ, आप मेल्ट करके इसमें घी डालिए, देसी घी, तो बहुत टेस्ट अच्छा लगता है इसमें। और ये बनकर रेडी हो गया। देखिए हमारा घी भी मेल्ट हो गया है इसमें। तो देखिए हमारी रेसिपी रेडी हो चुकी है मलीदे की। तो ये मलीदा आपको कैसा लग रहा है प्लीज़ गुड कमेंट्स कीजिए। जिस किसे भी पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को। और इसके साथ मैंने सर्व मेहमानों में कैसा करते हैं वो भी मैंने रखा है, आप लोग ज़रूर इसे भी देख लीजिए। तो इतना यमी और टेस्टी होता है। चलती हूँ, दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।